नमस्कार दोस्तों, Bankers Point में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में reasoning का एक टॉपिक है input output, उसको पढ़ेंगे, उसका पूरा basic concept देखें और उसकी कैसे आप समझ सकते हैं उसके tricks भी देखेंगे। और ये इसका पार्ट वन है। इसमें क्या है, कई लॉजिकल एक वे के अंदर आप लोगों को जो input output होता है उसका लॉजिक समझना होता है कि भाई किस लॉजिक से ये काम कर रहा है, किस तरीके से ये काम कर रहा है। तो उसमें बहुत सारे चेंजेस आ जाते हैं, जैसे कभी कभी प्राइम नंबर पे दे देता है, ठीक है, कभी भी कॉन्सोनेंट वोवल के ऊपर भी देता है, कभी कभी वर्ड्स के ऊपर, नंबर्स के ऊपर, तो वो पैटर्न आपको सारे समझाने होते हैं। तो इसमें पैटर्न को थोड़े ज़्यादा होंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको basic concept सिखाऊंगा कि एक्चुअली में आपको समझना कैसे है इन चीज़ों को। उसके बाद में पार्ट टू में इसके डिफरेंट टाइप के वो क्वेश्चन जिसमें आपको प्रॉब्लम हो सकती है basic concept आने के बाद भी, वो हम पार्ट टू के अंदर करेंगे। तो ऐसे करके दो पार्ट्स के अंदर हम लोग इस पूरे input output टॉपिक को कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर input output अभी तक कवर नहीं हुआ यूट्यूब के ऊपर, तो इसलिए मैंने इस टॉपिक को इस बार पहले चुना है। देखो आज की जो क्लास होने वाली है उसमें मैं बता देता हूँ कि जो भी क्वेश्चंस लिए गए हैं वो हमारी जो मेरी जो बुक आई है अभी एक लॉजिकल reasoning की, ठीक है, इस बुक से लिए गए हैं। तो आप लोग अगर इस बुक को अगर आपको किसी को चाहिए या फिर तो आप अमेजोन या फ्लिपकार्ट के ऊपर सर्च कर सकते हैं, मेरा नाम वहाँ पे आ जाएगा, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो इस बुक के बारे में मैंने एक वीडियो में बता दिया था, तो इसके बारे में बहुत क्वेश्चन आ रहे थे। तो ये जो क्वेश्चंस हैं आज के, ये इसी बुक से लिए गए हैं, तो मैं इसलिए रेफरेंस के लिए ये बुक आपको दिखा रहा हूँ कि भाई आप ये क्वेश्चंस का अगर सोर्स देखेंगे तो वो मेरी जो ये बुक है इसी से लिए गए हैं इन क्वेश्चंस को। अब मैं इस बुक के बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कि अगर आप लोग इस बुक को लेना चाहते हैं तो एक बार ऐसे नहीं कि अंशुल सर की बुक है तो ले लें, मैं थोड़ा सा इस बुक के बारे में बता देता हूँ। एक तो ये बुक में सारे टॉपिक को कवर किया गया है, आप चाहे वो लॉजिकल reasoning का कोई भी टॉपिक आप ले लें, उसमें चाहे वो कॉज एंड इफेक्ट हो, डिसीजन मेकिंग हो, कोर्स ऑफ एक्शन हो, जैसे ये इसका पूरा का पूरा वो है इंडेक्स है, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें पूरा कवर किया गया है और इसमें चार प्रीवियस ईयर के पेपर भी दिए गए हैं IBPS PO के। लेकिन इस बुक को जिस हिसाब से लिखा गया है ये basic concept क्लियर करने के लिए बुक है, तो ये आपके प्री तक काम में आएगी। और इसके अंदर कैसे चैप्टर्स को दिया गया है, मेंस के लिए कोई भी इस बुक को परचेज ना करे भाई, मैं पहले बताता हूँ। मेंस में अगर आपको decision making, cause of cause and effect, course of action, इस टाइप के टॉपिक्स के बेसिक्स पढ़ने हैं तो आप ये बुक ले सकते हो। लेकिन प्रॉपर मेंस के लिए आपको कंप्लीट इसके अंदर चीज़ें अगर आप चाहेंगे तो उस तरीके से बुक नहीं बनाएगी। ये बुक एक लॉजि, लॉजिकल reasoning के जो छोटे छोटे concept होते हैं, जो मैंने आपको यूट्यूब वीडियोस में बीस बीस पच्चीस पच्चीस मिनट में एक तरी अच्छे तरीके से समझाए हैं आज तक के सारे वीडियोस में, उस तरीके से इस बुक में इन चीज़ों को दी गई है। तो मैं थोड़ा सा बताता हूँ कि कोई लेने से पहले आप जो डिसीजन ले रहे हैं उसको सोच समझ के ले कि किसी के भी जो एक हार्ड मनी इसके अंदर लगता है बुक्स वगैरह परचेज करने में, जो अपना मेहनत से कमाया हुआ पैसा लगता है, तो किसी को पता होना चाहिए आपको इस बुक के बारे में पहले से ही अगर कोई ले तो। देखो इस बुक में कैसे दिया गया है चीज़ों को, जैसे मैं सेकंड थर्ड चैप्टर निकालता हूँ ट्वेंटी सिक्स पेज के ऊपर डायरेक्शन का, ठीक है। तो इस बुक में ऐसे नहीं कि बहुत सारे क्वेश्चंस वगैरह दिए गए। इस बुक में सबसे पहले चैप्टर की शुरुआत में ना आपको एक जैसे वीडियो लेक्चर में जैसे समझाया जाता है ना बोल के कि भाई इस तरीके से आप लोग इन क्वेश्चंस को सोल्व करो, ठीक है, एक basic concept दिखाया। तो सबसे पहले एक basic concept को छोटी-छोटी बातों में जैसे वीडियो लेक्चर्स में आपको बताया जाता है वैसे आप लोगों को क्लियर किया गया है यहाँ पर, ठीक है। basic concept यहाँ पे दो तीन एग्जाम्पल्स के थ्रू यहाँ पे आप लोगों को क्लियर किए गए हैं। और जब एग्जाम्पल समझाया तो सीधा उसका सॉल्यूशन नहीं दिया गया है। उसमें स्टेप वन में हमने क्या किया, स्टेप टू में हमने क्या किया, एक एक स्टेप जैसे आपको लेक्चर्स के अंदर समझ में आती है वैसे इस बुक में वीडियो लेक्चर की तरह आपको बुक में समझ में आ जाए, इस तरीके की कोशिश की गई है। तो एक एक स्टेप आपको यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। उसके बाद में लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको दिए रहते हैं हर चैप्टर के, और उसके बाद में तीस से चालीस क्वेश्चन हर चैप्टर के आपको प्रैक्टिस के लिए दिए होते हैं, जिसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी शामिल होते हैं। तो इस तरीके से बुक बनाई गई है। तो कोई ऐसे नहीं सोचे कि भाई हमें बहुत सारे क्वेश्चन इसमें हर चैप्टर में पाँच पाँच सौ सात सात सौ क्वेश्चन मिलेंगे। इस बुक को एकदम कंसाइज वे में बनाया गया। क्या है ना कि कम समय में अगर आप लोग सारी चीज़ें basic concept क्लियर करना चाहते हैं तो उस तरीके की ये बुक हम लोगों ने बनाई है, आपको अमेजोन या फ्लिपकार्ट के ऊपर मिल जाएगी। चलो भाई, तो ये जो क्वेश्चंस के सोर्स हैं वो इसी में है। और दूसरी एक बात और बता देता हूँ कि ये जो बुक है ये सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में है, अभी जल्दी कोशिश करेंगे हिंदी में भी आए, लेकिन फिलहाल इंग्लिश लैंग्वेज में ही इसको लिखा गया है। चलो भाई, अब मैं आप लोगों को input output के ऊपर आता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि भाई ये जो machine input output, इस पूरे टॉपिक का अगर हम लोग नाम अच्छे से पढ़ेंगे तो machine input output, ठीक है, machine input output, ये जो machine input output है ये क्या होता है? जैसे फॉर एग्जांपल ये एक मोबाइल है, ठीक है, इस मोबाइल के अंदर मान लो मैं ये साइड बटन क्लिक करता हूँ तो क्या होगा, ठीक है, ये वॉल्यूम अप वाली बटन क्लिक करता हूँ वॉल्यूम अप होगा। इसके स्क्रीन पे अगर मैं फिंगर टच लगाता हूँ तो इसका लॉक खुल जाएगा। ये सारे फंक्शंस हमें पता हैं। ये सारे फंक्शंस हमें कि, कि, किस तरीके से पता है? ये सारे फंक्शंस इसमें डिजाइन किए गए हैं। इसमें एक पहले से ही एक इनपुट डाला गया है इसके अंदर, ठीक है, और उस हिसाब से जब भी हम इसके ऊपर कुछ रिएक्ट रिएक्शन करें तो वो आउटपुट इसके अंदर जो इनपुट डाला गया उसी के हिसाब से आउटपुट देगा। तो वैसे ही मशीन में एक इनपुट डाला जाता है और वो जो इनपुट होता है वो को-, कोई नई चीज भी अगर आप करोगे तो उसी हिसाब से, उस इनपुट के हिसाब से मशीन बिहेवियर करेगी। जैसे तो वो input output, जैसे इस मोबाइल का तो एग्जांपल ले दे तो बड़ी कॉम्प्लेक्स चीज़ है, लेकिन एक छोटा जो हमारे एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है उसको समझने के लिए मैं सीधे एक छोटा सा एग्जांपल यहाँ पे जो मैंने लिया है इसको समझाता हूँ मैं। जैसे यहाँ पे एक इनपुट डाला गया है, इनपुट अब आप लोगों को वर्ड्स और नंबर्स की फॉर्म में यहाँ पे दिया गया है। जैसे ये बैग न्यू, इस तरीके से एक इनपुट डाल दिया आप लोगों को। तो जो मशीन मैंने डिजाइन की हुई है उस मशीन कैसे काम करेगी वो यहाँ पे स्टेप्स में दिया गया है। यानी कि वो मशीन स्टेप वन में इस, इस इनपुट के साथ क्या करेगी, स्टेप टू में क्या करेगी, स्टेप थ्री में क्या करेगी, फोर में क्या करेगी, फाइव में क्या करेगी, ठीक है। तो मशीन का जो बिहेवियर है ना वो आपको समझना है कि वो मशीन छोटे नंबर को पहले ला रही है, बड़े नंबर को पहले ला रही है, छोटे वर्ड को पहले ला रही है, बड़े वर्ड को पहले ला रही है, कॉन्सोनेंट वाले वर्ड्स को पहले ला रही है, वोवल से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स को पहले ला रही है, प्राइम नंबर को पहले या बाद में, कैसे अरेंज कर रही है, वो इन स्टेप्स में क्या कर रही है, वो ये इनपुट के साथ वो जो मशीन है वो इन स्टेप्स में क्या कर रही है।
अब सेम मशीन के अंदर हम क्या करेंगे, सेम मशीन के अंदर हम लोग एक नया इनपुट डाल देंगे। कहाँ गया भाई? हाँ, सेम मशीन के अंदर वो इनपुट ये था और मशीन ने बिहेवियर करते हुए स्टेप पांच के अंदर ये आउटपुट हमें दिया। उसी मशीन में एक ये नया इनपुट दे दिया हम लोगों ने, तब ये मशीन इस इनपुट के क्या साथ क्या करेगी उसको स्टेप्स में हमें बनाना होता है, फिर उसके ऊपर बेस्ड हमें इस तरीके से क्वेश्चन दिए जाते हैं। तो इस तरीके से होता है। तो आपको मेजर जो मैंने समझाया इससे आपको एक चीज समझ में आ गई होगी कि सारा जो खेल है ना वो इन स्टेप्स के अंदर क्या हो रहा है उसको समझने का है। ये जो पांच स्टेप है इनमें जो चीजें हो रही है वो अगर आपने समझ ली तो आपका आउटपुट बन गया, क्योंकि आप इस इनपुट के साथ ये मशीन क्या कर रही है वो समझ गए तो आपको कोई दूसरा इनपुट देगा, आप उसी के उसके साथ वो भी कर देंगे। दिक्कत कहाँ आती है, अगर आपने उस मशीन का ये स्टेप्स आपको नहीं समझ में आए तो दिक्कत होती है। अब ये स्टेप्स को कैसे समझना है वो मैं बता देता हूँ। देखो स्टेप्स में क्या होंगे, इन स्टेप्स में दो ही चीजें होंगी, नंबर्स एंड वर्ड्स। ठीक है भाई। अब basic concept में आपको सीधा से सीखना है कि नंबर छोटा नंबर होता है, बड़ा नंबर होता है। तो हो सकता है वो छोटे नंबर को अरेंज कर रहा हो कहीं पे, कहीं पे बड़े नंबर को अरेंज कर रहा है, तो उस हिसाब से बिहेवियर आपको देखना है। ठीक है, तो आपका जो नंबर होता है वो इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में किस तरीके से अरेंज हो रहा है, इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर कुछ भी अरेंज हो सकता है, या फिर एक होता है प्राइम नंबर, प्राइम नंबर पे ऊपर भी चीजें हो सकती है। ज्यादातर केस में तो उसी नंबर को वो अरेंज करता है, कभी-कभी वो नंबर के साथ क्या कर देता है, कुछ छेड़छाड़ कर देता है, यानी कभी प्लस कर देगा, माइनस कर देगा, गुणा कर देगा किसी भी चीज को। बाय the way कभी-कभी मेंस के बहुत ही एक्सट्रीम लेवल का कोई पेपर होता है उसके अंदर ऐसी चीजें होती हैं। ठीक है, बाकी प्री में अगर कोई क्वेश्चन आ गया, वैसे input आउटपुट प्री में आता नहीं है, लेकिन अगर कोई क्वेश्चन आ गया तो बेसिक वही इंक्रीज डिक्रीज और प्राइम नंबर तक ही वो उसकी बात पहुंचेगी। वर्ड्स के अंदर, वर्ड्स के अंदर भी क्या होता है, जैसे डिक्शनरी में जो पहले वर्ड आता है, जैसे एप्पल हम लोगों ने लिखा, तो मैं मेरी भाषा में मैं बता रहा हूं, आप समझ जाना उस चीज को, मैं इसको छोटा वर्ड बोलूंगा क्योंकि ये ए से स्टार्ट हो रहा है और इसके कंपैरिजन में मैं बॉय को बड़ा वर्ड बोलूंगा, और इसके कंपैरिजन में मान लो येलो लिखा हुआ मिल गया मेरे को कहीं पे, तो मैं येलो को बड़ा वर्ड बोलूंगा बॉय के कंपैरिजन में। तो सबसे छोटा वर्ड ये, उससे बड़ा वर्ड ये, सबसे बड़ा वर्ड ये, यहाँ पे जो लिखा गया। तो मैं जब भी बड़े वर्ड छोटे वर्ड बोलूँ तो आप सोचना डिक्शनरी में जो पहले आता है, यानी कि जो पहले ए बी सी डी इस टाइप के जो शुरू वाले अल्फाबेट से स्टार्ट होते हैं वो छोटे वर्ड, और उसके बाद में जो स्टार्ट हो रहे हैं उनको मैं बड़े वर्ड्स बोलूंगा। तो जैसे ये अरेंज हो रहा है वैसे ये इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर वर्ड्स को अरेंज करेगा। इसके अलावा वो एक चीज और कर सकता है, कई बार वो ऐसे कर लेगा कि कुछ वर्ड जो कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहे हैं उनके साथ कुछ अलग बिहेवियर कर देगा, और कुछ वोवल के साथ स्टार्ट कर रहे हैं उनके साथ कुछ अलग बिहेवियर कर देगा।
तो देखो इन सारी चीजों को डीपली समझने के लिए हमें हर एक चीज का एक एक एग्जाम्पल करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं आप लोगों को आज की क्लास के अंदर ये जो पैटर्न है ना इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, ये वाला समझाऊँगा आज की क्लास के अंदर, चाहे वो वर्ड्स का हो चाहे नंबर्स का हो। प्राइम नंबर और कॉन्सोनेंट वोवेल वाले क्वेश्चन हम लोग पार्ट टू में करेंगे। इस पार्ट का जो मतलब रहेगा वो सिर्फ इतना सा रहेगा, पार्ट वन में मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूँगा कि ये जो स्टेप्स होते हैं इनको आप किस तरीके से समझेंगे, ठीक है। तो आपको इतनी सी बात का पता चल गया कि भाई, और आज के लेक्चर के अंदर जो दूसरा क्वेश्चन होगा, इस क्वेश्चन को देख के किसी को ये नहीं सोचना है कि सर इतना बड़ा इनपुट है और इसके बाद में इसके अंदर फिर से जो इनपुट दिया गया है वो बहुत बड़ा दिया गया है और ये लगभग आठ नौ दस स्टेप में ऐसे बहुत ज़्यादा स्टेप के अंदर कंप्लीट होगा, तो ऐसे नहीं सोचना है एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन है। ये सिर्फ आपका प्रैक्टिस करने के लिए कि आपका माइंड अच्छे से चले, आप गलती ना करो। इस क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपको कई सारी चीज़ें बताऊँगा कि आप गलती क्या क्या करते हो। तो ऐसा question exam point of view में इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन ये आपकी प्रैक्टिस के लिए मैंने एक क्वेश्चन बनाया। एग्जाम में जो क्वेश्चन का जो लेंथ होती है, जो लेंदी क्वेश्चन होता है वो इतना ही रहेगा। जैसे इस क्वेश्चन में जितना टाइम लगेगा उतना टाइम आपको एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा उस क्वेश्चन के अंदर लगेगा, बस पैटर्न अलग अलग हो सकते हैं। अब सबसे पहले आपके सामने एग्जाम में क्वेश्चन आया, आपको कुछ नहीं देखना है, आपके सामने जैसे ये लिखा हुआ है, ये तो बेसिक जो भी आपके इंस्ट्रक्शन है वो लिखे हुए हैं, इनसे हमें मतलब नहीं है। हमें सीधा ये देखना है कि ये इनपुट डाला है और इसके बाद में स्टेप फाइव के अंदर हमें आउटपुट मिल गया। अब इसके अंदर किया क्या गया है, तो आपने बेसिकली मैं ये ना इसको नेक्स्ट उसमें ही लेके जा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा ऊपर छोटा कर देता हूँ और थोड़ा सा साइड में यहाँ पे लेके आते हैं, उम्मीद करता हूँ दिख रहा होगा। हाँ ठीक है, चलो अब देखो यहाँ पे क्या है, ये इनपुट है और ये पाँच स्टेप है। आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको अपना जो नया इनपुट डालना है ना, सबसे पहले फोकस उसके ऊपर रखना है आप लोगों को, ठीक है ना। सबसे पहले उसके ऊपर फोकस रखना है और कोई भी डायरेक्ट करने का प्रयास नहीं करेगा, स्टेप्स को लिखना पड़ेगा। दो मिनट में स्टेप लिख लोगे, ज्यादा समय नहीं लगेगा अगर प्रैक्टिस कर लोगे तो। अब सबसे पहले आपको ये इनपुट देखा आपने, ठीक है भाई, इसमें कुछ नंबर्स है, कुछ वर्ड्स है, ठीक है। अब नंबर्स भी छोटे बड़े होते हैं और वर्ड्स भी छोटे बड़े होते हैं, आपके दिमाग में बस ये चलना चाहिए। फिर आपने स्टेप वन को देखा, आप ये देखो कि इस इनपुट में और इस स्टेप वन में फर्क क्या है। तो आपने ये देखा कि कुछ लास्ट में तो सेम, कुछ सेम वही है, ये बारह और पंद्रह नए आ गए, तो ये क्या है, ये भाई क्या है, ये नंबर्स हैं। और आप इस सारे नंबर्स पे ध्यान दोगे तो आपको लगेगा कि बारह सबसे छोटा नंबर है और फिफ्टीन जस्ट उससे बड़ा नंबर है। अब देखो यहाँ पे उसने दो एलिमेंट को एक साथ में अरेंज कर दिया। हो सकता था कि वो सिर्फ पंद्रह को नहीं लाता, बारह को ही लेके आता। वो आपको समझना पड़ेगा मशीन कैसा बिहेव कर रही है, वो एक नंबर को ही ला रही है या दो नंबर को ला रही है, कैसे बिहेव कर रही है। लेकिन यहाँ पे मुझे फर्क इतना सा दिखा, आपको जो दिखता है वही सोचना है कि ये दो छोटे नंबर्स को पहले ला रही है स्टेप वन के अंदर, तो मुझे ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। मैं मेरी जो स्टेप वन लिखूँगा, ठीक है, उसके अंदर क्या करूँगा, इस पूरे इनपुट के अंदर सबसे छोटा नंबर देखूँगा सिक्सटीन है, तो मैं सबसे पहले सिक्सटीन को लिख दूँगा। उससे बड़ा नंबर, जस्ट बड़ा नंबर क्या है, थर्टी वन है, तो मैं यहाँ पे थर्टी वन लिख दूँगा, ठीक है। उसके बाद में आपको कुछ नहीं करना है, इसने सेम टू सेम वर्ड यहाँ से फिर स्टार्ट हो जाओ।
यहाँ से शुरू से लिखना, 46 लिख दिया, 16 देखो लिख चुका हूं तो दोबारा नहीं लिखना है। प्रोफेसर को पी लिखना है बस, पूरा नहीं लिखना है, पूरा लिखने का हमारे पास समय नहीं है, इसी पी से समझ जाएंगे, पी से। अच्छा मान लो पी ये प्रोफेसर आ गया, ठीक है ना, यहाँ पे फिर आगे एक वर्ड और आ जाता, ठीक है, कोई भी एक वर्ड आ जाता, ठीक है, पी से ही जो स्टार्ट होता, ठीक है, पी से ही जो स्टार्ट होता, जैसे मैं ऐसे कुछ भी वर्ड लिख रहा हूँ, P A B C D, ठीक है, कुछ भी लिख दिया मैंने, तो यहाँ पे तो पी से स्टार्ट हो रहा है, तो अगर मैं दोनों को ही पी पी लिख दूंगा इनपुट पे तो कंफ्यूज हो सकते हैं। तो उस केस में आपको क्या करना है, प्रोफेसर है तो इसको पी कैपिटल लिखना है, आर एस छोटा सा लिख देना है, इसको पी और ए लिख देना है छोटा सा, ताकि आपको समझ में आ जाए। बस ये छोटी सी बात थी, इसको गलती नहीं करना है। कई बार क्या दो पी आ गए तो कंफ्यूज हो गए कि भाई कौन सा पी किसको डिकोड कर, कर रहा है, लेकिन यहाँ पे दो ऐसे कोई वर्ड नहीं है तो इसलिए मैंने सिंपल पी लिख दिया। यहाँ पे मेल है तो एम लिख दिया, 31 ऑलरेडी हम लोग लिख चुके हैं तो वो लिखेंगे नहीं, फिर करेक्ट का सी लिख दिया, फिर 33, 35, 39, फीमेल का मैंने एफ लिख दिया, D forty two S, D forty two and then S, ये लिख दिया मैंने। अब यहाँ पे स्टेप टू, अब आप समझो इस स्टेप सेकंड में इसने क्या किया भाई, स्टेप सेकंड में मैंने देखा 12 और 15 तो ऐसा कैसा रह गया यहाँ पे, तो मैं मेरे जो दो वर्ड मैंने लिखे थे 16 और 31 उनको भी ऐसा कैसा लिख लेता हूँ, जो दो नंबर लिखे थे, जैसा मशीन बिहेव कर रही है वैसा समझते जाओ और करते जाओ बस। उसके बाद में आपने देखा और क्या चेंज हुआ है, आपने देखा कि आस्क और बेग ये साथ में आ गए, दो आए, क्योंकि भाई बेग तो था ही पहले, आस्क को ये लेके आ गया है, ठीक है, तो ये आस्क और बेग साथ में आ गए। तो आप इसको ध्यान से देखो कि ये आस्क और बेग है क्या, ये तो आस्क तो सबसे छोटा वर्ड है और बेग उससे छोटा सा बड़ा वर्ड है। अब आप बोलोगे सर बेग भी बी से स्टार्ट हो रहा है, बॉल भी बी से स्टार्ट हो रहा है, भाई डिक्शनरी में पहले क्या आता है, बी और ए तो सेम है, तो डिक्शनरी में पहले आने वाला कौन होगा, जी और एल से डिसाइड होगा ना, तीसरा जो लेटर है वो अलग है, तो जी पहले आता है एल से, तो इसलिए ये छोटा होगा, बेग बॉल से छोटा वर्ड होगा और बॉल बेग से क्या होगा, बड़ा वर्ड होगा। तो मैंने देखा कि सबसे जो छोटे वर्ड से उसको ये यहाँ पे लेके आ गया, तो मैं इसमें ढूंढता हूँ सबसे छोटे वर्ड कौन कौन से हैं, तो मेरे को सबसे छोटे वर्ड यहाँ पे दिखाई दिया सी और डी, तो मैं यहाँ पे सी और डी को ले आऊँगा, ठीक है भाई, सी और डी को ले आऊंगा। फिर मुझे कुछ नहीं करना है, जैसे मैंने यहाँ पे उसने भी कुछ नहीं किया, जैसे यहाँ पे किया था वैसे आगे बढ़ता चला जाऊंगा। तो यहाँ फोर्टी सोलह इकतीस तो लिख दिया, फोर्टी सिक्स से स्टार्ट कर दो लिखना, forty six P M C आ चुका है तो लिखना नहीं है, फिर थर्टी थ्री, थर्टी फाइव, ठीक है, उसके बाद में थर्टी नाइन, डी हम लोग लिख चुके हैं पहले, फिर एफ, ठीक है, फोर्टी टू एस। चलो जी, इसमें देखो भाई एक ऑटो अरेंज का कॉन्सेप्ट भी होता है, वो आज के बेसिक क्वेश्चंस में मैं नहीं, नहीं लेके आऊंगा इतना, नेक्स्ट वीडियो जो पार्ट टू होगा उसके अंदर वो चीजें सीखेंगे हम लोग, ठीक है। चलो अब हम लोग तीसरी स्टेप के ऊपर जाते हैं। तीसरी स्टेप में इसने क्या किया, फिर से देखो बारह पंद्रह, ये भाई पंद्रह है, ठीक है, बारह पंद्रह ट्वेल्व फिफ्टीन, फिर आस्क बैग तो ऐसा कैसा रख गया, तो जो मेरा आया था मैं भी वैसा का वैसा रख लेता हूँ। ये लो, यहाँ तक तो वैसा का वैसा रहेगा क्योंकि दो स्टेप में अरेंज कर चुका हूँ। उसके बाद में स्टेप थर्ड के अंदर मैंने देखा कि क्या क्या बीस और बाईस, तो आपने देखा ये तो नंबर्स हैं, और फिर ध्यान से थोड़ा सा नंबर्स को देखा तो ये नंबर्स क्या है, पंद्रह से जस्ट बड़ा वाला और उससे बड़ा वाला। तो हम लोग ओवरऑल पैटर्न समझ गए। अब हमें बार बार इधर देखने की जरूरत नहीं है कि पहले नंबर्स को अरेंज कर रहा है, फिर वर्ड्स को अरेंज कर रहा है, फिर नंबर्स को अरेंज करता है, कर रहा है इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर, ठीक है। अब इकतीस से दो वर्ड लेट नंबर्स कौन कौन से हैं, थर्टी थ्री थर्टी फाइव, तो यहाँ पे थर्टी थ्री एंड थर्टी फाइव आ गया। फिर यहाँ से इस फोर्टी सिक्स से स्टार्ट कर दो आप, forty six P M, thirty three thirty five लिख चुका हूँ तो दोबारा नहीं लिखना है, thirty nine F forty two and then S. अब आपको बार बार ऊपर ध्यान देने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है ना। स्टेप फोर, स्टेप फोर में आपको पता ही है जो लिखा गया है उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, जहां तक अरेंज कर लिया है तो ये यहाँ तक अरेंज हो गया है। अब नंबर्स के बाद में फिर क्या आएगा, वर्ड आएगा, हमें पता है तो बार बार ऊपर देखने की। सी डी है, ठीक है, सी डी, डी से बड़े वर्ड कौन कौन से हैं, दो देखने हैं हम लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे जो आगे देखो, इससे आगे ध्यान दिया करो, फिर देखो पी एम एफ और एस है, तो यहाँ से क्या होगा, वर्ड कौन कौन से, एफ और एम है, तो सबसे छोटा कौन है इन दोनों में, एफ है और उसके बाद में एम है, तो एफ और एम को मैंने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद में इस फोर्टी सिक्स से लिखना स्टार्ट कर दो, फोर्टी सिक्स पी एम में लिख चुका हूँ, फिर थर्टी नाइन एफ जा चुका है पहले ही, तो फिर forty two and then S. इसके बाद में स्टेप फाइव कर लेते हैं हम लोग। स्टेप फाइव में देखिएगा भाई क्या हो रहा है, ये सोलह इकतीस C D thirty three thirty five F और एम तक हम अरेंज कर चुके हैं। अब इसके बाद में क्या आएंगे, नंबर्स आएंगे। इसके बाद में दो नंबर्स कौन कौन से हैं भाई, थर्टी फाइव से बड़े, ठीक है, थर्टी नाइन एंड फोर्टी टू, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया thirty nine and then forty two. फिर उसके बाद में यहाँ से फिर से लिखना स्टार्ट कर दो, फोर्टी सिक्स पी और ये आ चुके हैं, और लास्ट में लिख दिया एस। इसके बाद में स्टेप सिक्स के अंदर क्या करना है भाई आप लोगों को, फिर से स्टेप सिक्स आएगा, एक, एक स्टेप और आएगा, स्टेप सिक्स सोलह इकतीस C D thirty three thirty five F M thirty nine forty two, यहां तक तो अरेंज हो चुका है। अब इसके बाद में क्या आना चाहिए बताओ, इसके बाद में वर्ड्स आने चाहिए, नंबर के बाद में वर्ड अरेंज हो रहे हैं, तो वर्ड बचे दो ही, पी और एस, ठीक है। तो छोटा कौन सा है, पी है और बड़ा एस है, तो पी और एस लगातार आ जाएंगे, पी और एस। ये 46 अपने आप ही बचा है एक, तो ये 46 यहीं आ जाएगा। 46 को अरेंज करने की जरूरत है क्या? वो तो अपने आप ही लास्ट में चला गया, लास्ट में जाना चाहिए था। अब एक नंबर लास्ट में चला गया, उससे कोई लेना देना नहीं है। इसमें भी देखो एक हो रहा है लास्ट के अंदर, ठीक है। जो पैटर्न आपको जैसे आप लोगों ने सीखा उस तरीके से आपको पैटर्न के ऊपर इसको बनाते हुए चले जाना है। ये लो सिंपली, अगर इस काम को अगर आप थोड़ा सा फुर्ती से करना सीखोगे ना तो इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है। इतना लिखने में कितना समय लगता है, दो मिनट में लिख जाओगे और एक मिनट में क्वेश्चन कर दो, तीन मिनट में input output हो जाएगा। मेंस में थोड़ा हार्ड आ गया तो पाँच मेंस में टाइम ज़्यादा होता है, पाँच मिनट में कर लिया, छः मिनट में कर लिया तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा मेंस के अंदर। अब यहाँ पे देखो गलती क्या होती है मैं भी बताता हूँ। यहाँ पे मेरे से गलत, मैंने यहाँ पे कोई मिस्टेक नहीं की इसलिए आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। हम लोग क्या करते हैं ना, जैसे मैंने सोलह और इकतीस को अरेंज कर लिया था पहले ही, तो जब हम लोग इसे सोलह और इकतीस को यहाँ से लिखना, सोलह और इकतीस को मैंने अरेंज कर लिया था, तो फिर मैंने 46 लिखा, फिर प्रोफेसर लिखा, ठीक है, फिर दोबारा से इकतीस आ गया। तो कई बार हमें भूल जाते हैं ये इकतीस पहले लिख लिया, दोबारा लिख दिया उसको इकतीस को, पूरा मामला गड़बड़ हो जाता है, पूरा input output गड़बड़ हो जाएगा। तो एक चीज़ का ध्यान रखना है, जिन चीज़ों को आप अरेंज कर दो ना उन पर दोबारा ध्यान नहीं देना है, ठीक है ना। और एक स्टेप इनपुट को देख के लिखनी है, उसके बाद में जितने भी स्टेप लिखोगे उससे ऊपर वाली स्टेप को देख के लिखनी है। जैसे मैंने स्टेप टू लिखी तो मैंने सोलह इकतीस यहाँ से लिख दिया, उसके बाद में यहाँ से सी डी लेके चला गया, तो सोलह इकतीस बाद में यहाँ से फिर स्टेप वन को देखते हुए मैंने आगे का ये सारा कुछ लिखा है। ऐसा नहीं कि हर बार इनपुट को ही देखने लग जाओगे आप लोग, हर बार इनपुट को नहीं देखना है, स्टेप बाय स्टेप चलना है। तो भाई ये इस, हमारा छह स्टेप्स के अंदर इसका ये कंप्लीट हो गया। अब इसके ऊपर देखो बेस्ट क्वेश्चन कैसे आते हैं। अब देखो इसमें पहले वर्ड्स को लेके आया, पहले नंबर्स को लेके, ये अपना अपना पैटर्न होगा हर क्वेश्चन का, लेकिन आपको समझना है इनपुट से। अगर आपने समझ लिया तो फिर कैसा भी क्वेश्चन आ जाए। अब आ जाओ भाई हमारे पहले प्रश्न के ऊपर। पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोल रहा है, देखो हम हिंदी इंग्लिश में क्वेश्चन लेके आते हैं, आज इस बुक से, मेरी वाली बुक से है तो ये इंग्लिश में अवेलेबल है, इसलिए सारे क्वेश्चन आज की क्लास में इंग्लिश में होंगे। तो इन क्वेश्चन से इतना फर्क नहीं पड़ता है, आपकी मेन चीज़ थी ये कॉन्सेप्ट। उम्मीद करता हूँ ये सबको समझ में आ गया होगा, तो फिर लैंग्वेज का तो कोई चक्कर ही नहीं है। और वैसे बैंक की तैयारी कर रहे हो तो इंग्लिश में पढ़ने की आदत डालो, क्योंकि इंग्लिश अगर मैं नहीं पढ़ोगे तो इंग्लिश इंप्रूव कभी नहीं हो पाएगी अच्छे से। चलो भाई, इसने बोला which element is third to the right of female in step five. तो मैं थोड़ा सा आपको डायरेक्शन का बता देता हूँ। देखो ये हमारे इस तरीके से जब भी आप बैठोगे एग्जाम के अंदर तो इस तरीके से होंगे, ये आपका राइट हैंड होगा, ये आपका लेफ्ट हैंड होगा। तो वही बोर्ड पे ये आपका राइट होता है और ये आपका क्या होता है, लेफ्ट होता है। तो मैंने इस तरीके से लिख दिया आप लोगों को, तो ये लेफ्ट राइट का आप लोगों को ज्ञान अच्छे से होना चाहिए। अब आ जाओ भाई क्वेश्चन के ऊपर, which element is third to the right of female in step five. Step five की बोल रहा है तो स्टेप फाइव में जाना है सबसे पहले, फिर फीमेल के थर्ड राइट में देखना है, ठीक है जी। फीमेल कहाँ है थर्ड स्टेप के अंदर, थर्ड स्टेप में फीमेल है एफ, ये रहा, ठीक है। एफ के कौन से किधर जाना है हम लोगों को, ठीक है। Which element is third to the right of female in step five, sorry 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 sorry, हम लोगों को स्टेप फाइव के अंदर फीमेल देखना है।
ठीक है, स्टेप फाइव के अंदर फीमेल देखना है और इसके थर्ड राइट में देखना है। थर्ड राइट में देखा तो वन टू थ्री, कौन है थर्ड राइट के अंदर? फोर्टी टू है। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? फोर्टी टू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट में देखते हैं, how many steps will be required to complete the arrangement of the given input. कितनी स्टेप में खत्म किया है हम लोगों ने इसको? देखो भाई कितनी स्टेप लगी है, छह स्टेप लगी हैं, तो यहाँ पे कितनी स्टेप्स हो जाएंगी? सिक्स स्टेप्स हो जाएंगे। उसके बाद में बोला गया which of the following is third element from the left end of step third. Step third के लेफ्ट एंड से थर्ड एलिमेंट देखना है आप लोगों को, ठीक है। तो स्टेप थर्ड ये रहा, स्टेप थर्ड का लेफ्ट एंड ये वाला है, ठीक है। लेफ्ट एंड से एक दो तीन, तीसरे नंबर पे क्या है, ये सी है। सी से कौन सा वर्ड स्टार्ट हो रहा था, वही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो भाई, सी से कौन सा वर्ड स्टार्ट हो रहा है, करेक्ट। तो ये आप लोगों का करेक्ट हो गया, option number C. Next question देखो, what is the position of male in the final step. Final step के अंदर मेल की पोजीशन क्या है, seventh from the left end. देखो भाई, जैसे ऑप्शन से चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो फाइनल स्टेप में लेफ्ट एंड से सातवें नंबर पे देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात पे तो नहीं है भाई मेल, तो आठ पे लेफ्ट साइड से, ठीक है। तो ऑप्शन ये तो हो गया, कैंसिल हो गया, ओ सॉरी, ये तो आप लोगों का कैंसिल हो गया। नेक्स्ट आ गया सेकेंड फ्रॉम द राइट, ठीक है। राइट एंड से आपका क्या हो जाएगा, सेकंड नंबर के ऊपर है क्या वो, देख लो राइट एंड से सेकंड पे कहाँ पे आएगा भाई। अ, किसके बारे में पूछा था, मेल के बारे में पूछा था। राइट एंड से सेकंड एंड पे तो नहीं है, बहुत सारे एलिमेंट है उधर नहीं है। उसके बाद में बोला एट्थ फ्रॉम द लेफ्ट, देखो अब ये भी चेक किया था हम लोगों ने, तब, अ, सेवन्थ बोला था तो सेवन्थ नहीं था, लेकिन एट्थ पे था, अगला ही था, तो ये वाला ऑप्शन हो जाएगा। इस तरीके से क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाते हैं। एक बात और है भाई, इन क्वेश्चंस की इस सॉल्यूशन के साथ अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। वहां पे ये क्वेश्चन प्लस ये सॉल्यूशन, इसका हम जो लास्ट में पीडीएफ इंपोर्ट कर लेंगे यहाँ क्लास से और उसको आप लोगों को प्रोवाइड करा देंगे। चलो भाई अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। देखो भाई ये क्वेश्चन जो है ना वो थोड़ा सा लेंदी है, ये मैंने आप इसकी प्रैक्टिस करना, इसलिए मैं प्रैक्टिस के लिए दे रहा हूँ कि जो छोटी मोटी गलती होती है ना, हम बार बार में चीज़ों को, अ, लिख देते हैं, या फिर हम लोग क्या करते हैं, अ, एक एलिमेंट को दो बार रिपीट कर देते हैं, या फिर कोई एलिमेंट बीच में छोड़ देते हैं। ये सब सिली मिस्टेक्स इनपुट आउटपुट में बहुत होती हैं। जब आप प्रैक्टिस करना स्टार्ट करेंगे आपको पता चलेंगी चीज़ें। परफेक्ट करने के लिए बहुत बार आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा बहुत सारे क्वेश्चंस को। तो इन ये जो बड़ा सा क्वेश्चन यहाँ पे बना के दिया गया है, जिसमें मतलब जो इनपुट है वो काफ़ी, अ, लंबा चौड़ा है, यहाँ पे मैंने दिया है, देखो बहुत सारे वर्ड्स और नंबर्स हैं इसके अंदर, तो इसमें स्टेप्स भी बहुत ज़्यादा बनेंगे। तो वो सिर्फ आपकी प्रैक्टिस के लिए, ताकि आपको हैबिट बन जाए और ये पूरा मामला अच्छे से समझ में आएगा। इतना लेंदी क्वेश्चन एग्जाम के अंदर मेरे हिसाब से तो नहीं आना चाहिए। इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, उम्मीद करता हूँ सबको दिखाई दे रहा होगा। चलो भाई अब हम लोग सबसे पहले इनपुट हमारे पास है, और थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा अभी इसको, स्टेप्स ज़्यादा होंगे इसके अंदर। ये अभी भी सबको दिख रहा होगा, चलो ठीक है दिख ही रहा होगा।
हाँ जी, अब आपके सामने ये इनपुट दिया गया है, इसकी स्टेप्स दी गई है, छह स्टेप्स में इसने खत्म किया है और हमारे पास नया इनपुट ये रहा। अब देखिएगा, सबसे पहले आपको इनपुट देखना है। इनपुट पे ध्यान दिया मैंने, इनपुट पे ध्यान दिया तो ये इनिशिएटर 32 और लास्ट में ये हम्बल इस तरीके से लिखा हुआ था। फिर मैंने स्टेप वन पे ध्यान दिया। स्टेप कभी भी आप शुरू में लास्ट में पूरे स्टेप पे ध्यान देना है, तो स्टेप वन पे ध्यान दिया तो इनपुट से स्टेप वन में डिफरेंस क्या है वो देखा मैंने। तो मैंने देखा कि भाई एक तो ये ट्वेंटी वन यहाँ पे आ गया है और तो कुछ बदला नहीं, ये वैसा का वैसा है, फिर लास्ट तक गया तो ये एटीन आ गया है। तो मुझे ये दो बदलाव दिखाई दिए, दो बदलाव दिखाई दिए। फिर मैंने देखा है बदलाव किस में, नंबर्स के अंदर हुए हैं। तो मैंने देखा सबसे छोटा नंबर क्या है, एटीन। एक बार इसको बड़ा कर लेते फिर स्टेप लिखेंगे तो फिर कर लेंगे। मैंने देखा सबसे छोटा नंबर क्या है, एटीन है, उससे जस्ट बड़ा नंबर क्या है, इक्कीस है। तो पता चल गया कि भाई पूरे इनपुट में जो भी सबसे छोटा नंबर होगा वो तो लास्ट में चला जाएगा और सबसे जो बड़ा नंबर होगा वो क्या, उससे जो हल, अगला बड़ा नंबर होगा वो क्या आ जाएगा, शुरू के अंदर आ जाएगा। तो अब ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है आप लोगों को, पूरा समझने की जरूरत नहीं है कि भाई एक बार में पूरा इनपुट समझेंगे हम लोग। सीधा आप लोगों ने क्या किया, स्टेप बनाना चालू कर दिया। ठीक है भाई, स्टेप वन है ना जी। चलो अब देखना भाई, स्टेप वन के अंदर हमें क्या करना है, सबसे छोटे दो नंबर्स देखने। तो सबसे छोटा नंबर क्या है इसके अंदर भी, एक तो सिक्सटीन है, उसके बाद में सिक्सटीन से जस्ट बड़ा नंबर कौन सा है, जस्ट बड़ा नंबर है ट्वेंटी वन। तो सबसे पहले पहले कौन आएगा, देखो इसमें सबसे छोटा नंबर तो लास्ट में जा रहा है और उससे जो बड़ा नंबर होगा जस्ट आगे वाला वो पहले आ रहा है। अब देखो लास्ट वाला मैं कहाँ पे लिखूंगा, इनपुट कहाँ खत्म होगा मुझे नहीं पता। तो सोलह और इक्कीस में से पहले कौन आएगा, आपको समझ में आ रहा होगा इक्कीस आएगा क्योंकि इसमें भी जस्ट बड़ा नंबर है। तो सबसे पहले आपका क्या आएगा, ट्वेंटी वन आएगा। ठीक है, उसके बाद में यहाँ से लिखना स्टार्ट कर दो और ध्यान में क्या रखना है, सिक्सटीन को लास्ट में लेके जाना है, ये ध्यान में रहना चाहिए। तो यहाँ पे लिखा पी, सिक्सटीन तो आएगा नहीं क्योंकि ये तो लास्ट में जाएगा, थर्टी सिक्स, फिर एंड का ए लिख दिया मैंने, रेजिंग का आर लिख दिया, फोर्टी फोर का फोर्टी फोर लिख दिया, चिल्ड्रन का मैंने सी लिख दिया। ठीक है, और यहाँ पे फिर ट्वेंटी वन तो देखो शुरू में जा ही चुका है, इज का आई लिख दिया, eighty nine V ninety five D seventy two, और ये पूरा आएगा कि नहीं आएगा, D seventy two J sixty five, और आपका क्या था सिक्सटीन जो कि लास्ट में आना था। ये देखो टेढ़ी चल गई है लाइन, कोई बात नहीं। चलो तो स्टेप वन हमारा कंप्लीट हो गया। इसमें क्या किया, सबसे छोटे नंबर को लास्ट में लिख दिया और इसको यहाँ लिख दिया। अब स्टेप टू में देखना है आपने क्या हुआ है। स्टेप टू में जब मैं जाके देखने लग गया तो मैंने देखा फर्स्ट से स्टेप सेकंड में क्या हुआ। मैंने देखा कि भाई ये कंपनी आ गया है एक तो यहाँ पे, और इधर ये ए आर ई आ गया है, और मेरा जो ट्वेंटी वन था थोड़ा सा आगे खिसक गया है और एटीन एक मतलब स्टेप पीछे खिसक गया है। तो एक बात तो कंफर्म हो गई, स्टेप सेकंड के अंदर, स्टेप जो मेरी सेकंड होगी, स्टेप सेकंड के अंदर ये ट्वेंटी वन आगे चला जाएगा और ये जो 16 था ये इधर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा बताओ? ये एक इधर खिसकेगा कि नहीं खिसकेगा? बिल्कुल खिसकना चाहिए, है ना। अब क्या हुआ है, ये कंपनी और आर क्या है, आपने देखा कि ये आर और कंपनी तो सबसे छोटे दो वर्ड हैं इस इनपुट के, हैं कि नहीं है बताओ? आर ए से स्टार्ट और ए सी से सबसे छोटे दो वर्ड है, सीधा सीधा लॉजिक पता लग रहा है। तो मेरा जो सबसे छोटा वर्ड होगा वो तो लास्ट में चला जाएगा, सबसे छोटा ही है ना ए आर वाला, और उससे जस्ट जो बड़ा वर्ड होगा वो पीछे चला जाएगा। इस इनपुट में पता लगाओ कि भाई सबसे छोटा वर्ड कौन सा है, तो सबसे छोटा वर्ड तो ए से स्टार्ट हो रहा है यहाँ भी, तो सबसे छोटा वर्ड तो यहाँ लास्ट में चला जाएगा। और उससे जस्ट बड़ा कौन है, देखो बी तो है नहीं, तो यहाँ पे सी है, तो सी है। अब ध्यान में ये रखना है कि ए और सी को हमने अरेंज कर लिया है, ठीक है। 21 तो हमारे ध्यान में रह जाएगा, उधर 16 भी ध्यान में रह जाएगा, लेकिन ए और सी को कर लिया तो दोबारा लिख मत देना ए को, कहीं फ्लो फ्लो में जैसे ऐसे होता है, जैसे 21 हमने लिख लिया यहाँ पे, ये पी लिखा और ये 36 लिखा और फिर ए भी लिख दिया और फिर आगे चले गए, जबकि ए तो आगे जा चुका है, तो दो बार मत लिख देना, ये मिस्टेक होगी आप लोगों से, और जिससे हो चुकी है पहले वो कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट करना है, ये सी ट्वेंटी वन हो गया, पी थर्टी सिक्स, ठीक है, ए आ गया, ए नहीं लिखना है हम लोगों को, फिर आर फोर्टी फोर, सी भी जा चुका है लास्ट, शुरू के अंदर आ चुका है, तो I eighty nine, V ninety five, D seventy two, J and sixty five, क्योंकि ये 16 तो आ चुका है पहले। अब स्टेप थर्ड के अंदर चलते हैं। स्टेप थर्ड में, स्टेप थर्ड में फिर से देखो क्या हुआ। स्टेप थर्ड में मैंने सेकंड से स्टेप थर्ड के अंदर जब मैंने देखा तो मैंने देखा कि भाई ये कंपनी और 21 था, ये तो फिर से एक आगे खिसक गया, फिर से पीछे एक नंबर आ गया। और वो नंबर कौन सा है, वो जो 21 से जस्ट बड़ा नंबर है, देखो ध्यान से, जस्ट बड़ा है क्या, 21 से जस्ट बड़ा नहीं है, ये 21 से जस्ट बड़ा है 32, तो देखो 32 तो लास्ट में चला गया, जस्ट बड़ा नंबर जो था वो तो लास्ट में चला गया, और उससे जो अगला बड़ा नंबर है वो यहाँ पे आ गया। तो वही जो यहाँ पे आप लोगों ने 21 और 16 को अरेंज किया था, तो 21 से जस्ट बड़ा नंबर तो लास्ट में चला जाएगा और उससे आगे वाला बड़ा नंबर यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन सबसे पहले क्या होगा वो आप लोग करो, सबसे पहले ये होगा कि ये जो सी और 21 है ये आगे खिसक जाएंगे, मेरे दो खिसकेंगे नहीं खिसकेंगे, तो सबसे पहले ये कर लीजिएगा, और ये 16 और ए इधर आ जाएगा। अब 21 से जस्ट बड़ा वाला नंबर कौन सा है इस पूरे के अंदर, तो 21 से जस्ट बड़ा वाला नंबर मुझे दिखाई दे रहा है 36, यही है ना, और तो कोई नंबर नहीं है इसके अंदर, 36 है, तो यहाँ पे हो गया 36। नंबर्स को भी ध्यान से ऑब्जर्व करना है भाई, एक सेकंड, और साफ साफ लिखना है थोड़ा सा कॉपी में ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो जाए। मैं यहाँ पे एकदम रंग बिरंगी इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं हो, एकदम मिक्सअप ना हो जाए आप लोगों के लिए कोई भी चीज़, ठीक है। तो वो 36 हो गया। 36 से जस्ट बड़ा कौन सा है भाई, यहाँ पे 44 दिखाई दे रहा है, तो 44 है, तो यहाँ पे 44 मैंने लिख दिया। बाकी मामला ऐसा का ऐसा हम लोग कर देंगे इसके अंदर, ठीक है भाई। धीरे नहीं छोड़ना है, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, प्रैक्टिस के लिए करा रहा हूँ ताकि ये अरेंजमेंट आपको समझ में आए कैसे करने होते हैं। इसमें एक्सट्रीम लेवल पे अरेंजमेंट किए हम लोगों ने कि भाई ज़्यादा ज़्यादा अरेंजमेंट हो, ठीक है। तो सी ट्वेंटी वन तो ये हो गया। यहाँ पे देखो 36 और 44 अरेंज किया हमने इस स्टेप के अंदर, तो ध्यान रखना पी लिखना है, 36 नहीं लिखना है दोबारा क्योंकि 36 जा चुका है। फिर यहाँ पे आर 44 भी लिखा, लिख चुके हैं हम लोग, आई Eighty nine V ninety five D seventy two J and sixty five. अगली स्टेप में क्या होगा देखो, वही है जो आपने अरेंज कर दिया वो इधर आगे आगे खिसक जाएंगे, ठीक है, और उसके पीछे क्या आ जाएगा, इस बार नंबर लगाया तो अगली स्टेप में वर्ड आ जाएगा। तो अब बार बार में आपको ये देखने की जरूरत नहीं है कि भाई इस स्टेप के अंदर क्या किया गया। तो अब स्टेप फोर को फोर के ऊपर आ जाते हैं। स्टेप फोर के अंदर ये क्या करेगा, ये तो एक एक आगे खिसक जाएंगे। तो आपको पता है आपने चौवालीस सी ट्वेंटी वन अरेंज किया तो ये तो एक एक स्टेप आगे चला गया। आपने यहाँ अरेंज किया था सिक्सटीन ए थर्टी सिक्स, ये यहाँ आ गया। अब क्या आएगा, अब पहले नंबर अरेंज हुए थे तो अब वर्ड अरेंज होगा। तो अब देखो सी से जस्ट बड़ा वर्ड कौन सा है यहाँ पे, डी है, तो डी मैंने यहाँ पे रख दिया, भाई छोटा वाला आ गया था। और डी से जस्ट बड़ा कौन सा है ढूंढो भाई, डी से जस्ट बड़ा यहाँ पे तो मुझे जे दिखाई दे रहा है, तो जे है तो जे यहाँ पे आ गया। बाकी मामला वैसा का वैसा लिख दो आप, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सी पी से स्टार्ट करना है आप लोगों को, तो पी लिख दिया, आर लिख दिया, आई लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पे एक सेकंड रुकिएगा, डी से जस्ट जो बड़ा है वो आई है, जे नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आई लिखना है, मैंने आई को ध्यान नहीं दिया, तो ये एक मिस्टेक आपसे भी हो सकती है एग्जाम के अंदर, तो एकदम थोड़ा सा अटेंटिव रहना है, ठीक है। आई नौ नंबर पे आता है और जे दस नंबर पे आता है, तो आई तो पहले आएगा ना, ठीक है। तो डी और आई को मैंने अरेंज कर दिया, ठीक है। जे वहीं पे रहेगा जहाँ पे था, आई आ चुका है तो आई को नहीं लिखना है, ठीक है। अगर आप देखो ऐसे लिखते जाओगे ना तो ध्यान में रखना है आप क्या लिख रहे हो। तो जैसे ही मैंने इस आई को लिखा मुझे पता चल गया जे को कैसे अरेंज कर दिया मैंने, तो ऐसी गलती आप भी पकड़ सकते हो एग्जाम के अंदर, ठीक है। अब आगे बढ़ते चले जाते हैं भाई, आई तो पहले लिख चुका हूँ मैं, फिर eighty nine V ninety five D जा चुका है देखो आगे पहले से ही, ठीक है। फिर सेवेंटी टू जे को नहीं लिखा था हमने, देखो हटा दिया था, भूल मत जाना, सिक्सटी फाइव, ठीक है। ये हो गया भाई। अब क्या होगा, जो जो हमने अरेंज कर दिया है ना वो थोड़ा थोड़ा फिर से आगे खिसक जाएगा। स्टेप फाइव के अंदर, स्टेप फाइव में देखो क्या होगा, स्टेप फाइव में होगा एक एक आगे खिसका दो, आई चौवालीस सी ट्वेंटी वन, और ये इधर खिसक जाएगा सोलह से चालू होते हुए, तो सोलह ए थर्टी सिक्स डी। अब देखो लेटर्स हम लोगों ने वर्ड्स अरेंज कर दिए, तो अब नंबर की बारी आएगी। नंबर कौन सा था, चौवालीस, चौवालीस से जस्ट बड़ा नंबर कौन सा है भाई इसमें ढूंढो, ठीक है। चौवालीस से जस्ट बड़ा नंबर यहाँ पे दिखाई दे रहा है सिक्सटी फाइव और देन सेवेंटी टू, और तो कोई नंबर नहीं है देखो इसके बीच में, sixty five, seventy two, ninety five, eighty nine ही तो, तो सिक्सटी फाइव एंड सेवेंटी टू, तो सबसे छोटा जो है वो तो यहाँ आ जाएगा सिक्सटी फाइव, और उससे जस्ट बड़ा वाला सेवेंटी टू कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। फिर वही मामला आप लोगों को अरेंज करते हुए चलना है, ध्यान रखना है सिक्सटी फाइव और सेवेंटी टू को हम लोग अरेंज कर चुके हैं। पी से स्टार्ट कर दो फिर से, P R eighty nine V ninety five seventy two arrange हो चुका है, सिक्सटी फाइव भी अरेंज हो चुका है, जे नहीं हुआ है तो जे आ गया यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में मामला वैसा का वैसा चलता चला गया। अब देखो स्टेप सिक्स के अंदर हमें क्या करना है, फिर से एक एक स्टेप सी तक 21 तक एक एक स्टेप को क्या कर दो आप लोग, अंदर चला दो, ठीक है। तो यहाँ पे एक की जगह छोड़ के सेवेंटी टू आई चौवालीस सी ट्वेंटी वन ये आएगा, उधर से वो एक एक हो जाएगा। ये आप पहले लिखना चाहिए, पहले लिखो या फिर लगातार आपको समझ में आ रहा है तो सीधा यहाँ से स्टार्ट कर दो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। यहाँ पे देखो एक एक स्टेप इधर खिसका लो, सोलह ए छत्तीस डी सिक्सटी फाइव। अब क्या अरेंज होगा भाई, अब बताओ क्या अरेंज होगा। अब यहाँ पर अरेंज होगा आप लोगों का नंबर हो चुका है, उसके बाद में क्या आएगा, वर्ड आएगा। वर्ड में लास्ट क्या अरेंज किया है आप लोगों ने, वर्ड में आई अरेंज किया हुआ है, तो आई से जस्ट बड़ा कौन है, जे है, तो जे तो यहाँ चला जाएगा। आई से जस्ट बड़ा जे था, जे से जस्ट बड़ा कौन है इसमें, यही बचे पी आर और वी बचा है, तो इसमें कौन है, पी है, तो पी यहाँ पे आ गया। बाकी मामला ऐसे ऐसे। अब देखो ट्वेंटी वन के आगे पी था वो तो अरेंज हो गया, ठीक है ना। अब R eighty nine V ninety five, J भी देखो अरेंज हो चुका है, ठीक है। अब स्टेप सेवन के अंदर आ जाते हैं हम लोग, ठीक है, स्टेप सेवन के अंदर आ जाते हैं। अब स्टेप सेवन में क्या होगा, ये थोड़ा सा हल्का सा आगे फिर खिसक जाएगा, तो देखो पी सेवेंटी टू आई चौवालीस सी ट्वेंटी वन, ये तो हो गया। उधर वाला भी हल्का हल्का इधर खिसकेगा, ठीक है। तो यहाँ से J sixty five D thirty six A और सोलह, हो गया मामला सेट, ठीक है। अब यहाँ पर अगला क्या होगा, नंबर सेट होंगे। नंबर सेट होंगे, सबसे बड़ा नंबर कौन सा सेट किया हमने, बहत्तर। बहत्तर से जस्ट बड़ा नंबर कौन सा है, एट्टी नाइन और नाइन्टी फाइव, दो ही तो नंबर बचे और तो कुछ बचा ही नहीं यहाँ पे। तो जस्ट बड़ा कौन है, एटी नाइन है, और उससे बड़ा कौन है, नाइन्टी फाइव है, तो नाइन्टी फाइव यहाँ पे आ गया, ठीक है, नाइन्टी फाइव आ गया। अब क्या बचा बीच के अंदर भाई, बीच के अंदर देखो ट्वेंटी वन तक हो गए, आर और वी बचे हैं और कुछ नहीं बचा, आर और वी। ये देखो नंबर्स कम नहीं हो रहे, मैं थोड़ा पास पास लिख रहा हूँ ना, थोड़ा गैप कम हो रहा है बस, और इसमें कोई खास बात नहीं है, ठीक है ना, कुछ छूटा नहीं है, ऐसी कोई बात है नहीं, ठीक है। अब स्टेप एट में क्या होगा, स्टेप एट में कुछ नहीं होगा, ये आर और वी बचे हैं, तो सबसे छोटा वाला तो आर तो इधर चला जाएगा, वी पहले आ जाएगा, तो वी से ही स्टार्ट कर देता हूँ मैं, सीधा ही लिखना V ninety five P seventy two I चौवालीस सी ट्वेंटी वन। वी कहाँ जाएगा, ये वी तो आ चुका है, आर आगे जाएगा, तो आर को नहीं लिखना है, सोलह A thirty six D sixty five J eighty nine, और क्या जाएगा आगे, आर जाएगा, ये लो आर। ये हमारा आठ स्टेप्स के अंदर खत्म हो गया। बाय द वे कोई एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा जिसमें आपको आठ स्टेप लगेंगी। ये क्वेश्चन थोड़ा प्रैक्टिस के लिए कि कोई गलती हम ना करें, ठीक है ना। जैसे एक गलती मेरे से भी होती है, लेकिन वहाँ ऐसी चीज़ें होती हैं, किसी के साथ भी हो सकती है, ऐसी चीज़ें अवॉइड होंगी प्रैक्टिस से। आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे ऐसी गलतियाँ होने की संभावना कम रहेगी। अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करते हो तो अगर कोई गलती आपने एक बार लिख भी दी है तो जब आप उसको आगे बढ़ाओगे तो आपका दिमाग ऐसे चलने लग जाएगा कि आपके पकड़ में आ जाएंगी वो। अब इसके ऊपर बेस्ड हमें क्वेश्चंस देखने हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं भाई। पहला क्वेश्चन जिसके ऊपर पांच क्वेश्चन आए थे, इसके ऊपर बेस्ड, मतलब अगर एग्जाम में आएगा तो पांच क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। आया हुआ क्वेश्चन नहीं है वैसे, ये प्रैक्टिस के लिए बनाया हुआ क्वेश्चन है। In which step Are the element 95, 95 job 16 and found in an order, ठीक है, 95 16 जॉब एंड एंड, ये जो ए से जो वर्ड स्टार्ट होता है, एंड भी तो वर्ड था एक, तो ये चार लगातार किसके अंदर मिलेंगे, 95 जॉब 16 एंड, तो 95 जॉब 16 देखो एक थोड़ा सा ध्यान लगाओ, 95 जॉब, ये देखो यहाँ पे भी दिख रहा है 95 जॉब 16 ए है ना, 95 जॉब 16 एंड, ये हो गया, हमने तो शॉर्ट में लिखा हुआ है। तो ये कौन सी स्टेप में मिला है भाई, स्टेप नंबर फिफ्थ में मिला है हमें, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, फिफ्थ स्टेप, यानी कि ऑप्शन नंबर आप लोगों का बी आंसर हो जाएगा। चलो भाई next question, what is the position of 72, 72 की यहाँ पर पोजीशन क्या है, 72 की पोजीशन क्या है फ्रॉम द, एक सेकंड रुको यार, ये कलर सेट नहीं हो रहे, मिक्स हो रहे हैं, हाँ ठीक है। What is the position of 72 from the right end in the fourth step, ठीक है, फोर्थ स्टेप के राइट एंड से 72 की पोजीशन क्या है, तो फोर्थ स्टेप देखो, सबसे पहले फोर्थ स्टेप हो गया, फोर्थ स्टेप के राइट एंड से, राइट एंड से 72 की पोजीशन क्या है, देखो 1 2 3 4 5 6 7, सेवंथ नंबर पे है 72, ठीक है, तो भाई कौन से नंबर पे है, सेवंथ नंबर पे है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिएगा, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा रैंकिंग का कॉन्सेप्ट आपका आना जरूरी होता है, ठीक है। इस क्वेश्चन को बताने से पहले मैं आपको ये बोलता हूँ, अगर कहीं पे देखो शॉर्ट में बता रहा हूँ, वैसे रैंकिंग में पढ़ाऊंगा इसको अच्छे से, अगर कहीं पर आपको किसी चीज के लेफ्ट के लेफ्ट दे दिया, ठीक है, यानी या फिर राइट के राइट दे दिया, और लेफ्ट राइट देता है तब क्या करेंगे वो भी बता देता हूँ अभी, ठीक है, राइट के राइट दे दिया, जैसे टेंथ लेफ्ट के फिफ्थ लेफ्ट, तो आप पहले टेंथ लेफ्ट जाओगे फिर फिफ्थ लेफ्ट जाओगे, ऐसा करना नहीं, सब सेम होती है ना चीजें, लेफ्ट लेफ्ट या राइट राइट, तो माइनस कर दो। जैसे दसवें लेफ्ट और पांचवा लेफ्ट दो बात की, तो आप लेफ्ट से पांचवा देख लो, बस बात खत्म। आपको पहले 10 जाने की फिर 5 जाने की जरूरत नहीं है। ऐसे राइट राइट बोला तो आप जो भी है उसको माइनस करो, राइट साइड से देख लो, लेफ्ट लेफ्ट बोले तो लेफ्ट साइड से, राइट राइट बोले राइट साइड से। अगर कहीं पे लेफ्ट राइट या राइट लेफ्ट हो तो वहां पे जोड़ देना है, जैसे यहाँ पे माइनस किया है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है question, which element is fifth to the left of the element which is tenth from the left end of the third है। तो यहाँ पे लेफ्ट और लेफ्ट बोल रहा है, पहले टेंथ बोल रहा है फिर फिफ्थ बोल रहा है, तो आप ज्यादा दिमाग नहीं लगा। दस माइनस पांच क्या हो गया, पांच आ गया, तो मुझे फिफ्थ एलिमेंट देखना है लेफ्ट साइड से, ठीक है ना, थर्ड स्टेप के अंदर। तो फिफ्थ एलिमेंट देखना है थर्ड स्टेप में लेफ्ट साइड से, तो लेफ्ट साइड कौन सी है, ये है। तो 1 2 3 4 5, तो क्या है, आर है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रेजिंग, ये आप लोगों को क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। इसमें टाइम खराब होता है, पहले टेंथ जाओ फिर फिफ्थ आओ। अगर आप वैसे जाते ना, अगर बेसिक क्वेश्चन से, तो आप देखते पहले टेंथ लेफ्ट देखते, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 नंबर लेफ्ट पे ही आया भाई। इस लेफ्ट के फिर फिफ्थ बोला लेफ्ट में, तो इसका लेफ्ट क्या होगा, इधर होगा, फिर से इधर आओगे, 1 2 3 4 5, ऐसे आंसर आता, तो इसमें समय खराब होता, तो वो इसलिए मैंने माइनस का सीधा बता दिया आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, how many steps will be required to complete the given arrangement based the given input. कितने स्टेप्स लगे हैं भाई, 8 स्टेप लगे हैं यहाँ पे, है ना, तो 8 स्टेप आपका आंसर हो जाएगा।
एट स्टेप। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which element is exactly between parenting and raising in the second step. Second step में पी और आर के एग्जैक्टली बीच में कौन है, ठीक है। तो सेकंड स्टेप में देख लो पी और आर कहाँ है। सेकंड स्टेप में देखना स्टार्ट किया तो पी और आर यहाँ मिल गया और उसके बीच में कौन बैठा हुआ है, थर्टी सिक्स बैठा हुआ है, तो थर्टी सिक्स आपका आंसर है, ठीक है। तो पी और आर के बीच में कौन बैठा है, थर्टी सिक्स बैठा हुआ है। उम्मीद करता हूँ चीजें समझ में आई होंगी, ठीक है। इसका पार्ट टू में जल्दी अपलोड करूंगा। पार्ट टू में आप लोगों को ये देखो, मैं उम्मीद करता हूँ इस लेक्चर से आपको ये तो पता चल गया होगा शिफ्टिंग कैसे हो रही है, आपको इनपुट को समझना कैसे स्टेप बाय स्टेप में, फिर करना कैसे है। अब कई बार क्या होता है, कुछ ऐसी चीजें आ जाती है जिसमें लॉजिक ही नहीं समझ में आता है, सर पहले छोटा नंबर चला गया, फिर बड़ा चला गया, फिर से छोटा चला गया और फिर छोटा ही चला गया, मतलब ऐसे उटपटांग चीजें हो जाती हैं। वहाँ पे कुछ प्राइम नंबर का कॉन्सेप्ट हो सकता है, वहाँ पे अगर कुछ वर्ड्स में गड़बड़ हो रही है, कॉन्सोनेंट वोवल से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स का कोई कॉन्सेप्ट हो सकता है, या फिर कोई और चीज़ हो सकती है। तो ऐसे जो उलझे हुए चीज़ें होती है, एक मैथमेटिकल ऑपरेशन वाला इनपुट आउटपुट बनता है, जो मेन्स एग्जाम में एक बार sbi के मेन्स के अंदर आया था। तो उस टाइप के इनपुट आउटपुट जिसमें मैथमेटिकली कुछ जोड़ दिया, घटा दिया, फिर गुणा कर दिया, इस टाइप की जो चीज़ें होती है ना, बेसिक आपने सीख लिया, प्री में आएगा तो इसी तरीके से आएगा, सीधा सीधा चेंजमेंट होगा और उसको आपको कुछ नहीं करना, बीच में कोई मैथमेटिकल या वर्ड के ऑपरेशन नहीं करने। लेकिन अगर कुछ ऐसी चीज़ आती है तो उसको हम लोग पार्ट टू के अंदर उसकी प्रैक्टिस करेंगे, ताकि वो चीज़ भी अगर आप पहले से देख के जाएंगे तो आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर आप लोगों को समझ में आया होगा। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। आपके जो भी विचार हैं और जो भी आप लोग नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना चाहते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।
Bank PO या Clerk exam के क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और reasoning सेक्शन में लिमिटेड टाइम में अच्छा स्कोर करना चैलेंजिंग है, लेकिन Anshul Sir द्वारा डेवलप की गई यूनिक अप्रोच और शॉर्ट ट्रिक्स से आप मुश्किल क्वेश्चंस भी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो आज ही Download करें Bankers Point मोबाइल एप्लीकेशन और ज्वाइन करें Anshul Sir द्वारा डिजाइंड ऑनलाइन कोर्स। इस कोर्स में आपको मिलेगा up to date exam content, video classes, doubt session and personalised support. For more details, contact us at eight nine double five nine seven four seven three nine.